डॉक्टर वेलकम फ्रेंड्स, मैं dr jeetu mishra। आज की वीडियो है how to get better from sciatica. क्या क्या ऐसी चीज़ें करें जिससे हम Sciatica बेटर हो सकता है। उनमें से सबसे पहली चीज़ आपका जानना ज़रूरी है कि कितने तरह की Sciatica हो सकती हैं या क्या वो कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से Sciatica आपको दिक्कत दे सकती है। सबसे पहले इसमें आता है पायरिफॉर्मिस सिंड्रोम। पायरिफॉर्मिस एक मसल होती है जो कि कूल्हे के पीछे से आती है और सामने की तरफ जाती है। इस मसल का काम होता है आपके पाँव को रोटेट करना और अंदर लेके आना। तो ये मसल इसी चीज़ के लिए बनी होती है, लेकिन बहुत सारे लोगों में इस मसल का इन्फ्लेमेशन हो जाता है पीछे से। तो आपने सुना होगा बहुत सारे लोग यही बोलते हैं कि मुझे टांग में दर्द नहीं जा रहा, लेकिन मेरी कूल्हे के आसपास पीछे से दर्द रहता है। ऐसे ये लोग वो भी हो सकते हैं जो बहुत सारी जिमिंग करते हैं, जहाँ पर बहुत हैवी वेट स्क्वाट्स करते हैं, या बहुत सारी देर चेयर पे बैठे रह सकते हैं, या किसी ने कभी कोई मंदिर गए या बहुत सारी सीढ़ियाँ चढ़ ली, तो ये जो मसल होती है पायरिफॉर्मिस, सीढ़ियाँ चढ़ते समय भी सबसे ज़्यादा वेट लेती है। तो ऐसी कोई भी एक्टिविटी करते समय ये मसल इन्फ्लेम्ड हो जाती है, स्वेलिंग आ जाती है और जिसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और हमने ये भी देखा है कि पायरिफॉर्मिस मसल उन्हीं लोगों में ज़्यादा तंग करती है जिनको पहले से कोई स्लिप डिस्क की दिक्कत बनी रही हो। दूसरी चीज़ है सैक्रोइलियक जॉइंट, यानी कि हम सब जानते हैं ये जो हमारे जॉइंट्स होते हैं इसको सैक्रोइलियक जॉइंट बोलते हैं। ये दो जॉइंट हमारी पीठ का निचला हिस्सा होता है और जो हिप बोन होती है, पेल्विक बोन होती है, उसकी स्टार्टिंग होती है। दो डॉट्स जैसे होते हैं जिस पे हमारी कमर रोटेट करती है अंदर और बाहर की तरफ। समझ लीजिए ये है हमारी पेल्विक बोन, ये छोटा सा मिनिएचर है बट कई लोगों में काफ़ी चौड़ी होती है। तो ये इसके आसपास यहाँ पे आपको सैक्रोइलियक जॉइंट मिलते हैं। इनमें भी इन्फ्लेमेशन आ सकती है। इन्फ्लेमेशन बहुत सारी डेडलिफ्ट करने की वजह से आ सकती है, बहुत सारी देर बैठने की वजह से आ सकती है, बहुत एक्सरसाइज, बहुत खड़े रहने और भी मल्टीपल चीज़ें, जैसे कि आपने किसी दिन कोई चीज़ उठा के चल ली है, जैसे मेरे जैसा कोई डॉक्टर हो जिसने बहुत ज़्यादा देर नीचे रुक के काम कर लिया, तो सैक्रोइलियक जॉइंट के आसपास होती है और ज़्यादातर लोगों को आपको ऐसा ही जॉइंट ऐसा ही जॉइंट बोलते सुना होगा, तो वहाँ पे ये चीज़ हो सकती है। तो ये भी एक तरीका है, पहले आइडेंटिफाई करते हैं कि पायरिफॉर्मिस की वजह से है, सैक्रोइलियक जॉइंट की वजह से है। और तीसरी चीज़ आती है लंबर डिस्क प्रोट्रूशन, यानी कि लंबर डिस्क के आसपास, यानी कि डिस्क झिल्ली, इनसे रिलेटेड जो मैंने पहले भी वीडियो बनाई है, आप जाके देख सकते हैं चैनल पे कि डिस्क किस तरह से आपके लिए Sciatica को दिक्कत दे सकती है। डिस्क हम सब जानते ही हैं, शॉर्ट में बता दूंगा कि ये डिस्क होती है, लंबर डिस्क यानी कि पांच डिस्क होती हैं। इनमें से किसी भी डिस्क जब अपनी जगह छोड़ देती है और वहाँ पे प्रेशर बनाती है उन नसों पे, तो वो एक कारण होता है। लंबर डिस्क यानी Sciatica जनरली इस रीजन से L4-L5 से निकलती है और नीचे की तरफ झंझनाहट पैदा करती है। तो समझ लीजिए, फिर दोबारा सा मैं आपको बता दूं, या तो पायरिफॉर्मिस हो सकता है, सैक्रोइलिक जॉइंट हो सकता है, आपकी डिस्क हो सकती है। ये तीन कारण मेजर होते हैं जिनकी वजह से आपको Sciatica हो सकता है। दूसरी चीज़, अब आपको पता चल चुका है कि इनमें से कोई एक कारण है, आपके डॉक्टर ने आपको बता दिया है। इन सब चीज़ों को आप कई बार तो अपने आप भी चेक कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा एक्सपर्टीज़ होना बहुत सारे डॉक्टर्स को भी सीखने में टाइम लगता है। बहुत सारे डॉक्टर्स बहुत अच्छे से डायग्नोज कर पाते हैं, तो आप इसमें उनकी मदद उनकी मदद ले सकते हैं जानने के लिए क्या है। जब आपको पता चल चुका है कि आपको इनमें से कोई एक कारण है जिसकी वजह से आपको Sciatica हुआ है, तो आप कैसे आप ठीक हों। तो उनमें से बहुत सारे डॉक्टर बहुत सारी टेक्निक्स का यूज़ करते हैं। उनमें से एक होती है मैकेंजी टेक्निक, दूसरी होती है होम एक्सरसाइजेज, तीसरा होता है ट्रैक्शन और चौथा होता है कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट। इसके साथ में कायरोप्रैक्टिक में कपिंग भी आ सकता है, नीडलिंग भी आ सकता है, ट्रैक्शन आप सब जानते ही हैं, इलेक्ट्रोथेरेपी भी आ सकता है जिसमें हम करंट लगाते हैं, और होम एक्सरसाइजेस में हम एक्सरसाइजेस बताते हैं। एक्सरसाइजेस में आपको मैं कुछ डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा दूंगा कि जिनमें आप चेस्ट टू नी हो सकता है, आप अपने आप ब्रिजिंग कर सकते हैं, साइड रोटेशंस कर सकते हैं, एक टांग को दूसरी तरफ ले जाना, टर्न करना, ये सारी चीज़ें हैं। अब हम आते हैं, आपको कब लगता है कि ये डॉक्टर के पास जाना चाहिए, कब सही टाइम है जब डॉक्टर के पास जाने से आपको मदद मिलेगी। तो सबसे पहले तो रेड फ्लैग्स बोलते हैं कि जब आपको लगे कि मेरी मेरा उठना बैठना काम पे जाना, ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लग गई हैं। हो सके तो रेड फ्लैग से थोड़ा सा पहले ही चले जाएं ताकि आप बहुत जल्दी ट्रीट हो जाएं। कई लोग हमारे पास आते ही तब हैं जब उनके लिए बैठना लेटना या कई बार वो ट्रीटमेंट भी बड़ी मुश्किल से करा सकते हैं। तो रेड फ्लैग्स उनमें से ये है। और कई लोग तो तब आते हैं जब वो पाँव पे वज़न ही नहीं डाल पाते। ये सारी चीज़ें पर ज़रूर ध्यान रखें कि ये रेड फ्लैग्स ना हो या रेड फ्लैग से थोड़ा पहले आ जाएं। हाउ लॉन्ग टू रेस्ट, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन होता है, या how long treatment will go, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन होता है। तो मैं इस वीडियो बनाने से पहले भी किसी को एक जवाब दे रहा था कि व्हाट्सएप पे ही पूछना चाहते हैं, फ़ोन पे ही पूछना चाहते हैं कॉल करके कि कितने दिन चलेगा या कितना दिन रेस्ट करना पड़ेगा। तो मैं सीधे से बता दूं, अगर पायरिफॉर्मिस मसल से अगर जनरली रिलेटेड होता है तो ये हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन तक का ट्रीटमेंट हो सकता है। पायरिफॉर्मिस मसल इतनी जल्दी ठीक नहीं होती है और कई बार ये वापस आती है। लेकिन वहीं पे अगर आपको ये दिक्कत सैक्रोइलिक जॉइंट की वजह से हो तो ये पाँच सात दिन में बहुत इजीली ट्रीट हो जाती है। और अगर वो डिस्क वाली दिक्कत हो तो डिस्क की वजह से हो रही है तो ट्रीटमेंट चाहे पाँच या दस दिन का हो, लेकिन आपको आराम करना पड़ेगा करीब बीस पच्चीस दिन के आसपास, या ऐसा कोई एक्टिविटी नहीं करना पड़ेगा, आपको हल्का ही काम करना पड़ेगा। ये एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल होता है जो कि एडवाइस किया जाता है।
और इसमें when to consult for a surgery, कि आपको लगता है कि मुझे सर्जरी के लिए कंसल्ट करना चाहिए या मुझे डॉक्टर ने सर्जरी एडवाइस कर दी है, तो क्या सही टाइम होगा जब मैं सर्जरी के बारे में सोचना चालू करूँ। हाँ, सारे लोगों को सर्जरी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इंटरनेशनल डेटास के हिसाब से सिर्फ एक परसेंट लोगों को सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। जब रेड फ्लैग इतना ज़्यादा हो जाता है कि उनके ब्लैडर यानी कि पेशाब और सुसु ये सारी चीज़ें कंट्रोल हट जाती हैं, उनके लिए पाँव में कोई भी कंट्रोल फुट ड्रॉप हो जाता है, कोई भी ऐसी चीज़ें उनको पता नहीं चलती हैं, तब उनको डेफिनेटली सर्जरी के लिए जाना चाहिए। अब सर्जरी में कितने दिन की रिकवरी, सर्जरी बहुत बड़ी सर्जरी नहीं होती, डिसेक्टमी बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं, जो डिस्क बाहर निकली होती है उसको निकाल देते हैं। पेशेंट को एक महीना लगता है रिकवर करने में, वो अगले ही दिन यानी कि फोर्टी एट आवर्स में अपने घर पहुंच जाता है। बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती, लेकिन उसको क्योंकि जो नस पे प्रेशर डाला है, जो भी डॉक्टर्स ने प्रोसीजर किया है, उसमें तीन से चार हफ्ते का टाइम रिकवर होने में लगता है। आप पंद्रह बीस दिन के बाद अपना वर्क रिज्यूम कर सकते हैं। आ, कई बार ये लाइफ थ्रेटनिंग भी हो जाती है, यानी कि आपका ब्लैडर अगर बहुत ज़्यादा देर की तक आ, नस की वजह से दबा रहे तो ब्लैडर लॉस हो जाता है एक आदमी। अब हम वीडियो के आखिरी हिस्से में आते हैं और जानना चाहेंगे कि आपने इलाज देख लिया, कारण देख लिए, कब डॉक्टर को जानना है, ये सारी चीज़ें आपने देख ली। अब है how to prevent sciatica, यानी कि sciatica होने ही ना दें या हो चुकी है तो दोबारा ना होने दें, क्योंकि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक बार आप ठीक हो गए तो ये दोबारा नहीं हो सकती। कोई डॉक्टर ये नहीं कहता कि मैंने आज इलाज कर दिया है तो अगली बार आपको ये sciatica नहीं होगी। अगर आप वो गलतियाँ बार बार करते रहेंगे तो ये दिक्कत आपको बार बार हो सकती है। तो अगर जो लोग जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, उन सब के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि आप दस पंद्रह मिनट अपनी वार्म अप एक्सरसाइज पे ज़रूर दें। वार्म अप करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन ज़्यादातर लोग या तो सीधे ही जाके वेट उठाने लग जाते हैं या दौड़ने वाले दौड़ने लग जाते हैं, या क्रिकेट या फुटबॉल खेलने वाले लोग तुरंत ही ग्राउंड में जाके भागना दौड़ना चालू करते हैं। आपको लेट के थोड़ी स्ट्रेचेस करनी चाहिए, वार्म अप स्ट्रेचेस बोलते हैं, उन पर टाइम देना चाहिए। दूसरा, आपके जो कोर होता है, जो बहुत सारे लोग जो जिम जाते हैं और ऑफिस में बैठे रहते हैं दिन भर और वो कोर वीक हो जाता है, या जो लोग प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ करते हैं, स्पोर्ट्स खेलते हैं, कई बार वो कोर स्ट्रेंथनिंग पे बिल्कुल ध्यान नहीं देते। वेट लिफ्टर्स खासतौर से सिर्फ वेट टेक्निक्स पे ही काम करते हैं। कोर उनका स्ट्रांग होता है, लेकिन हर चीज़ के लिए, हर डायनेमिक्स के लिए रेडी नहीं होता। हर डायनेमिक्स का मतलब होता है कि अगर वो वेट लिफ्टिंग करते हैं और अचानक से बीच में वो रनिंग स्टार्ट कर देते हैं तो लूज वेट, तो कोर उनको उस चीज़ में सपोर्ट नहीं करेगा। तो अपने कोर की स्ट्रेंथनिंग पे भी ज़रूर ध्यान दें। और लास्ट चीज़ मैं इसमें बताना चाहूँगा कि stretch before and after exercise, stretch करना, रिलैक्स करना, कूल डाउन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप ये सारी चीज़ें करते रहेंगे तो आपका जो sciatica का होने के जो चांसेस हैं वो हाँ काफ़ी हद तक ठीक हो जाएंगे। एक और इन्फॉर्मेशन लास्ट में देना चाहूँगा कि आप लोग तुरंत एमआरआई की तरफ रश ना करें, तुरंत दवाइयों की तरफ रश ना करें। There are many alternative therapies जो आप कर सकते हैं। इस पर मैं वीडियो आगे आने वाले टाइम में बनाऊंगा। Thanks for watching us. अगर आपको कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें। और मैं ये भी देखता हूँ कि हमारे 85% व्यूअर्स अनसब्सक्राइब्ड रहते हैं, हमारी मेहनत को ना ही लाइक करते हैं ना ही शेयर करते हैं, तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you.